जैपुर के सिर्सी रोड पर कनकपुर अस्थित लिप्विक फूड फैक्टरी में आज जो सुभा भीश्रनाग लग गई इससे मौके पर अफरा तफ्री मच गई आग से लाखो रुपए के नुकसान की आशंकार जताई जा रही है सुषना पागर करणी विहार रथाना पोलिस मौके पर पहुंची इस बीच मुख्या अगनिशमन अधिकारी जलज घसिया वीकियाई फायर स्टेशन के एफो भवर सिंग बंदाय का फायर स्टेशन के प्रभारी चैन कवर के नितरत में पांच दमकली मौकी पर पहुंची आग की तेज लप्टे और काले धुए का गुबार दूर तक दिखाई देने से बड़ी संख्या में लोग एकत्र हो गए दमकलों ने आग पर काबू पानी के लिए कई फेरे लगाए तब तक लाखु रुपय का बेकरी का सामान जल कर खाक हो गया जैपुर के करधनी शेतर से ये बड़ी अपडेट सामनी आई है फूड फैक्टरी में आग लगी है राज़ानी जैपुर में आग लगने की ये बड़ी घटना हुई है जैपुर का करधनी शेतर है जहां पास ही कनकपुर आईला के में ब्रेड, बर्गर, केक, बिस्किट समेत अन्य डेरी उत्पाद बनाने वाली इस फैक्टरी में आज तड़ के आग लग गई आग लगने के कारण लाखो रुपे का सामान जल गया है नुकसान हो गया है गरनीमत रही कि फैक्टरी में काम करने वाले करुशारी उस दौरान उपर ही सो रहे थे उनको इस आग से नुकसान नहीं हुआ आग लगने के इस घटना के बाद छे दमकल और अन्यनीजी टैंकरो की मदद से आग को पूरी तरह से काबू किया जा सका इसमें दो से तीन घंटे का समय लग गया यह फैक्टरी रीको एरिया में स्थित है प्रारंबे के जांच में आग शौर्ट सरकिट से लगना ही सामनी आ रहा है मौके पर पुलिस और दमकल विभाग के अफसर पहुँशे उन्होंने बताया कि कनक पुरा इलाके में लिपविक फूड फैक्टरी है वहाँ पर आज तड़के आग लगी आग लगने की सूशना के बाद पहले तो निजी टैंकरों से आग पर काबू पानी की कोशिश की ग घी तेल और क्रीम का मिली जाती है उनमें आग लगई और इस ख़वर पर जानकारी के लिए हमारे सहे होगी राजू इस वक्त फोन लाइन पर जूड़े है राजू सबसे पहले जाना चाहेंगे आग किस वक्त लगी और अभी क्या स्थिती है जी बिल्कुल इस शिसी रोड के कनकपुरा में अल सुबह 6 बजे आग लगी है एक देखरी की फेक्ट्री है लिक्विक प्राइवेट लिपिटेड के नाम से उसमें 20 अग लगे थी करीब 6 दमकले मोके बर पहुचिए और आग बुजाने के परियाज जा रही है जी राजू और आग लगने का कारण क्या बताया जा रहा है अभी तक खिलाल जानकारी में सामने हैं। अग्यात कारणों से आग लगने का मामला सामने आ रहा है जी राजू और निक्सान की बात करें तो नुक्सान कितना हुआ है और जिस वक्ते हैं सुबह आग लगेती है उपकी जो तीस त्री फलोवर है उस पर कुस मख़ूस हो रहे थे जैसे आका दौाँ उटा वो एकाय नीचे आ गए और इसकी सुचना से प्रिमाली के हरी संगदानी को दी उसके बाद फायर स्टेशन पे दी और उसके बाद दमकले मोगे और पुची जी राजो और क्योंकि एक बड़ी फैक्टरी है तो क्या इस फैक्टरी में जब आग लग जाए तो उसे ने पटने के लिए तमाम जो उपकरण होते हैं क्या वो मौजूद थे और क्या जो पेपर वाक होता है वो पूरा कम्ट्रीट था? जी उसके भी जात चल रहे हैं कि इसमें फायर फैक्टिन सिस्टम है या नहीं इसकी पूरे माम लेकि उसके बाद जो नेमनसान जो कारवाएगी वो की जाएगी इसके उपर जी राजयों से तमाम जानकारिक ले आपका बहुत धन्यवाद तो ये जैपूर के करदने इलाके में फूड फैक्टरी बताई जा रही है जिसमें आज अलसुभ है आग लग गई पांसे छे दमकले मौके पर पहुंची आग बुजाने की कोशिश की गई और आग को काबू पालिया गया हाला कि लाखों रुपे का नुकसान यहां पर हुआ है लेकिन कोई जन्हानी नहीं हुई है